Jawaharlal Nehru aluminium research development and design centre Nagpur ने खान मंत्रालय के आज़ादी का अमृत महोत्सव प्रतिष्ठित सप्ताह समारोह में भाग के रूप में एक बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण कार्यक्रम किया। ए के ए एम आज़ादी के 75 साल और इसके लोगों, संस्कृति और उपलब्धियों के गौरवशाली इतिहास को मनाने के लिए सरकार की एक पहल है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भारत 2.0 को सक्रिय करने के दृष्टिकोण को सक्षम बनाता है, जो आत्मनिर्भर भारत की भावना से प्रेरित है। ए के ए एम की आधिकारिक यात्रा 12 मार्च 2021 को शुरू हुई और 15 अगस्त 2023 को समाप्त होगी। खान मंत्रालय के सभी संगठनों ने 11 से 17 जुलाई तक इस प्रतिष्ठित सप्ताह के दौरान विभिन्न कार्यक्रम किए हैं। 15 जुलाई 2022 को जेएनएआरडीडीसी के प्रतिष्ठित सप्ताह सामूहिक वृक्षारोपण कार्यक्रम का उद्घाटन मुख्य अतिथि निरुपमा कोटरू, आईआरएस संयुक्त सचिव और वित्तीय सलाहकार कोयला और खान मंत्रालय के हाथों हुआ। उन्होंने जेएनएआरडीडीसी की सीमेंट रोड और कोयला नमूना तैयार करने वाली प्रयोगशाला की नई सुविधाओं का भी उद्घाटन किया। उन्होंने नीति आयोग, खान मंत्रालय, एल्यूमीनियम उद्योग, बिजली क्षेत्र, कोयला क्षेत्र के लिए तीसरे पक्ष के कोयले के नमूने के लिए रेफरी प्रयोगशाला के रूप में और धातु पुनर्चक्रण प्राधिकरण के लिए जेएनएआरडीडीसी द्वारा किए जा रहे तकनीकी कार्यों की सराहना की। उन्होंने नियमित वृक्षारोपण कार्यक्रमों के साथ जेएनएआरडीडीसी परिसर को सदाबहार बनाने के लिए जेएनएआरडीडीसी और सामाजिक वानिकी प्रभाग के प्रयासों की सराहना की। डॉक्टर अनुपम अग्निहोत्री, निदेशक जेएनएआरडीडीसी ने कहा कि जेएनएआरडीडीसी वैज्ञानिक अनुसंधान गतिविधियों में नई ऊंचाइयों को छुएगा और अपने राजस्व सृजन लक्ष्यों को पार करेगा। लक्ष्मीकांत एम पडोले, निदेशक नीम अनुसंधान एवं प्रौद्योगिकी विकास केंद्र कलमेश्वर nagpur ने भावी पीढ़ियों के लिए पर्यावरण को बनाए रखने के लिए जैविक खेती और सामूहिक वृक्षारोपण कार्यक्रम के लाभों के बारे में एक संक्षिप्त फिल्म प्रदर्शित की। सभी कर्मचारियों और कर्मचारियों ने जेएनआरडीडीसी परिसर में लगभग 150 पौधे लगाए। कार्यक्रम का संचालन आर विशाखा प्रशासनिक अधिकारी द्वारा किया गया और धन्यवाद प्रस्ताव आर श्रीनिवासन वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी द्वारा किया गया। वाड़ी से INBCN NEWS के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।